नमस्कार बच्चों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा चार का पाठ नंबर सत्रह पढ़ेंगे, जिसका नाम है बादल नभ का। बच्चों, जो इस कविता को लिखने वाला लेखक है कवि, वो अपने आप में कल्पना करना चाहता है, यानी वो कल्पना करता है। क्या कल्पना करता है? जो मैं होता बादल नभ का, जो मैं होता बादल नभ का, यानी वो सोचता है अगर मैं आसमान का बादल होता, आसमान में जो बादल होते हैं, आसमान के घर में रहता तो मैं ऊपर ही आसमान में रहता, झांक किसी खिड़की से नीचे, और मैं वहां से किसी खिड़की से नीचे झांकता, सबको सुप्रभात में कहता और सबको मैं सुबह सुप्रभात यानी नमस्कार कहता। तो कवि क्या चाहता है पहले, जो मैं होता बादल नभ का, आसमान के घर में रहता, जहाँ किसी खिड़की से नीचे सबको सुप्रभात में कहता। समझ गए बच्चों? यानी कवि ये कहना चाहता है अगर मैं बादल होता नभ का तो वहीं से मैं किसी खिड़की से नीचे झांक कर सबको सुप्रभात यानी नमस्कार कहता। आसमान में फिरता रहता, मनमानी में करता रहता। और बच्चों, मैं आसमान में इधर से उधर कहीं भी घूमता रहता और अपनी मनमानी करता। कभी यहाँ तो कभी वहाँ, खूब डोलता इतराता। और बच्चों, कभी मैं आसमान में इधर और कभी उधर, जहाँ मर्जी मेरा मन करता मैं घूमता और डोलता, मुझे कोई रोकने वाला नहीं होता। कभी शरारत कर सूरज के उजियारे को मैं ढक लेता, और कभी-कभी मैं शरारत करके जो सूरज की रोशनी होती है उसको ढक लेता यानी बंद कर देता। कभी पहाड़ की चोटी पर जा पकड़म पाटी मैं खेलता, और कभी ये कहता है और कभी-कभी मैं पहाड़ की चोटी पर चला जाता और वहां पकड़म पकड़ाई खेलता। अपने चोंगे की जेबों में नदी ताल से जल भर लाता। अपने चोंगे की जेबों में नदी ताल से जल भर लाता। और बच्चों, वो ये कहता है जो मैं कपड़े पहने हुए था, चोंगे मीन्स कपड़े, उनकी जेबों में मैं नदी और तालाब से जल भर कर लाता। पानी की बौछार उड़ाकर सब लोगों को खूब भिगोता। और बच्चों, वहां से पानी लाकर मैं पानी की ऊपर से बौछार उड़ाता और सभी लोगों को खूब भिगोता। तो बच्चों, ये कवि की अपनी कल्पना थी और आप भी इसी तरह से अपनी कल्पना को कभी-कभी करते हो।